रविवार को हुई एक दुर्घटना ने सबका ध्यान सड़क की सुरक्षा पर बहुत ज़्यादा केंद्रित किया है और केवल सड़क सुरक्षा नहीं बल्कि जो लोग कार में ट्रेवल कर रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, वो कैसे सुरक्षित रहें, इस पर भी बहुत बहस छिड़ी हुई है। इस समय हमारे साथ CRRI के सीनियर साइंटिस्ट S Velmurugan जी हैं। आप ये बताइए कि जो अब तक आपने एक्सीडेंट को देखा है और समझा है, उसके हिसाब से क्या लगता है कि ये जो cyrus mistry की जान गई और भी लोगों की जान गई, वो हादसा किस तरीके का है, क्यों हुआ?
या जैसा मैंने एक्चुअली वेरियस रिपोर्टिंग एजेंसीज का मुताबिक देखेगा तो इसमें sheer case of over speeding, that is one thing, because उस सड़क में एक्चुअली सड़क तो 6 लेन डिवाइडर कैरेज वे है, जहाँ पे काटा क्रैश हुआ है उस जगह में the road is suddenly from 3 lane configuration on one direction becoming 2 lane, so the traffic is going at a high speed. उसमें speed is one of the major parameter could have really resulted in this kind of crash, coupled with the sudden change in the road configuration. Would not, उसके लिए उनको कम्युनिकेट करने के लिए भी क्या तरीके का different type of sign boards वगैरह दिया है सड़क में है, वो भी can be an issue. But if you are 100 150 kilometre speed, ऐसा साइन बोर्ड देखना भी थोड़ा मुश्किल पड़ती है। So this is issue which we need to be, आपको देखने का मेन कंसर्न है। Safety is a big problem there and also the over speeding was one of the important issue है।
अच्छा, एक जो और भी बहस छिड़ी हुई है कि क्या जो पीछे की सीट पे लोग बैठते हैं, क्या उनको सीट बेल्ट पहनना ज़रूरी है, नहीं ज़रूरी है, उसके बारे में कानून नियम क्या कुछ कहता है?
या इसके बारे में कानून में इसे हम लोग इंडिया में मोटर व्हीकल एक्ट मेनली पालन होती है, उसी के मुताबिक 2014 में इसका अमेंडमेंट में एकदम साफ साफ गजट नोटिफिकेशन भी आ चुका है। एंड ये जो लोग पीछे बैठने वाला भी आगे बैठने वाले भी सभी लोग पालन करना करके है। बट लोग हम उसको जितना इस्तेमाल करता है और एक्चुअली फॉलो करता है, आप देखेगा तो ऑलमोस्ट 99% पीपल पीछे बैठने वाला अभी भी पहनता नहीं है, whether it is within the city और विद इन the highways. Highways में पहनने नहीं पहनेगा तो ऐसा तरीका दुर्घटना होने का बहुत चांसेस है। एंड because उन्हें पीछे बैठे हुए वो कोई आदमी एक्चुअली नहीं पहनेगा तो उनका आगे बैठने वाला का भी खतरा ज्यादा कर सकता है। वो इस क्रैश में नहीं हुआ, बट कई सारा क्रैशेस में ऐसा भी हुआ है, आगे बैठने वाला का भी नुकसान में एक्चुअली हो जाती है।
अच्छा, आप तो CRRI में सीनियर साइंटिस्ट हैं, आप लगातार रिसर्च करते हैं, बताते हैं एजेंसी को कि किस तरीके से सड़क बनाना है, इस तरीके का सुरक्षा कैसे हो सकता है। तो इसमें क्या लगता है कि इस दुर्घटना से क्या कुछ और सबक सीखना चाहिए और आप क्या कुछ सजेशन देंगे?
या इसमें आप हम अपना गवर्नमेंट बहुत सारे like making lot of efforts कर रही है। 40 किलोमीटर पर डे का रोड बनवाना है करके, बनवाने के टाइम पे कितना सुरक्षित बना रहा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। उसका ऊपर भी हम लोगों का मुद्दा बहुत इम्पोर्टेंट तरीके से करना है। उसके लिए एक जनरली एट CRRI हम लोग उसको बोलता है रोड सेफ्टी ऑडिट करके एक टूल है। इसे सिंपल टूल है, it's not a rocket science. उसको आप जो रोड आप लोग अभी प्लान करता है 6 लेनिंग करना है करके, 6 लेनिंग करने का जो डिजाइन है उसको पूरे का पूरा सेफ्टी एंगल्स में देखना है। Road safety audit at the design stage करेगा तो ऐसा तरीके का सडनली 3-6 लेन का कॉन्फ़िगरेशन 4 लेन बन रही है, ऐसा वाला को हम लोग एड्रेस कर सकता है। एंड दूसरा उसमें क्रैश बैरियर भी कितना लगा है वो वगैरह देखना पड़ेगा। सो ये वगैरह सेफ्टी ऑडिट के थ्रू हम करवा सकता है एंड डिजाइन स्टेज में होगा तो अगर हम एग्जिस्टिंग रोड में ऐसा बार बार क्रैशेस हो रहा तो उसका हम क्रैश जब हो रही है उस सड़क को पूरा का हम एड्रेस करके जितना भी सुरक्षित करवाना है उसको करा सकता है। उसका रोड सेफ्टी ऑडिट ऐसा टूल है, उसको हम पालन कर सकता है।
तो रोड सुरक्षा बहुत अहम है क्योंकि इसमें बहुत सारी जिंदगियां हर साल जाती हैं। cyrus mistry की मौत ने इस पर फिर से ध्यान खींचा है, लेकिन ज़रूरी है, जैसा डॉक्टर एस वेलमुरुगन साहब बता रहे हैं कि न सिर्फ कि पीछे वाले लोगों को सीट बेल्ट पहनना ज़रूरी है, बल्कि सड़कें बन तो रही हैं बहुत तेज़ी से, तेज़ रफ्तार से, लेकिन क्या वो वाकई सुरक्षित हैं, क्या उस पर सफ़र करना सुरक्षित है, ये भी जो रोड बनाने वाली एजेंसियां हैं उनको सुनिश्चित करना पड़ेगा। कैमरामैन प्रेमचंद मिश्रा के साथ कुमार कुणाल, दिल्ली, aajtak.